नमस्कार, भारत टीवी के माध्यम से मैं यशराज गोयल, अंक ज्योतिषी व वास्तु सलाहकार। आज हम वास्तु के बारे में चर्चा करेंगे। दोस्तों, वास्तु क्या है, वास्तु के बारे में हम कैसे जिए। हर आदमी अपना सुखी जीवन तो जीना चाहता है, पर वो सुखी जीवन कैसे जिए ये उसको नहीं मालूम होता। हम तरह तरह के परिश्रम करते हैं, सुबह से शाम तक भागते हैं, दौड़ते हैं, परंतु हमें हासिल कुछ नहीं होता। परंतु हमें थोड़े ही समय के अंदर, कम मेहनत के अंदर ज़्यादा फल कैसे मिले, इसके लिए हमें वास्तु के बारे में जानना ज़रूरी है। वास्तु के बारे में हम जानेंगे। वास्तु लोगों को रंग से राजा बना देता है और राजा से रंग बना देता है। वास्तु के अंदर इतनी पावर है क्योंकि वास्तु वो कुदरत है। जैसे भगवान ने हमें अपनी पूरी बॉडीज़ के अंदर एक एक अंग काम का दिया है, उसके अंदर भगवान ने हमें सांस लेने के लिए दो जगह दी हैं। जैसे कि पहली जगह भगवान ने हमें नाक दिया, दूसरी जगह मुंह दिया। जब तक हम नाक से सांस लेते हैं हमारी बॉडी पूरी तरह से अच्छी होती है, ऊर्जावंत होते हैं, हम अच्छे से प्रॉपर काम करते हैं, हमारा हर काम में मन लगता है, सबसे बोलते हैं, चालते हैं, अच्छे रहते हैं, क्योंकि वो कुदरत का एक अच्छा करिश्मा है। परंतु हमारी नाक को जैसे ही कुछ होता है तो हम मुंह से सांस लेते हैं, हम जिंदा तो रहते हैं, हम काम भी करते हैं, परंतु हमारा काम के अंदर मन नहीं लगता, क्योंकि हमारा स्वभाव चिड़चिड़ा हो जाता है, क्योंकि हम उस टाइम नेचर के विरुद्ध चलते होते हैं। भगवान ने तो हमें सांस लेने के लिए नाक दी है, परंतु हमारी नाक को जुकाम हो गया, नज़ला हो गया, हमारी जो नाक बीमार है, इस वजह से हम मतलब जो है मुँह से सांस लेते हैं। इसी प्रकार से आज हम चर्चा करेंगे, समस्या आपकी समाधान हमारा। भारत टीवी के माध्यम से हम लोगों को जागृत करना चाहते हैं कि मतलब जो है लोग अपने छोटे समय के अंदर ही सुखी जीवन कैसे जिए। वो सुखी जीवन हम इस प्रकार से जिएंगे जैसे हम बड़े अपने चाव से अपने घर के अंदर अपने बेटे की शादी करते हैं। हमने अपने बेटे की शादी की, अपनी दुल्हन को, बेटे की वधू को लेके आए। उसकी वधू को लेने के बाद हमारे भूल कर गलती से हमें अनजाने में हमने उनको बेडरूम नॉर्थ ईस्ट का दे दिया और उनके जीवन के अंदर हमने जहर घोलना शुरू कर दिया, क्योंकि नॉर्थ ईस्ट का बेडरूम तरह तरह की परेशानियां देता है। उनका स्वास्थ्य अच्छा नहीं रहेगा, आपसी रिलेशन अच्छे नहीं रहेंगे, क्योंकि नॉर्थ ईस्ट जो है वो हमारा मस्तिष्क है, पूजा का स्थान है। वास्तुदेव की हम पूजा करते हैं, सभी भगवानों की हम पूजा करते हैं, और जब हम पूजा के स्थान के अंदर अपने बच्चों को बेडरूम देंगे तो उनको समस्या वहाँ से शुरू हो जाएंगी। वो ना तो बच्चों का काम करने में मन लगेगा, ना बात करने में मन लगेगा, उनके आपसी relation, health, wealth relation day by day उनके जो है गिरते चले जाएंगे। उनको तरह तरह की समस्या का सामना करना पड़ेगा। लड़की जो हम, जिसको हम बेटी बनाकर अपने घर में लाए हैं, वो बेचारी दुखी हो जाएगी, उसका अपनी सास से संबंध अच्छे नहीं रहेंगे, क्योंकि वो तो नॉर्थ ईस्ट में सो रही है। नॉर्थ ईस्ट हमारा पूजा का स्थान है, तो दिमाग तो वहाँ काम करता ही नहीं है, दिमाग तो एक हिसाब से वहाँ पे काम करना बंद कर देता है। उस काम करने बंद करने के हिसाब से ही हमें मतलब जो है उसके बारे में सोचना चाहिए कि हमें हम कहाँ गलती कर बैठे हैं। हमें किसी अच्छे वास्तु वाले को अपने घर में बुलाना चाहिए, अपने घर को दिखाना चाहिए। जब हम किसी अच्छे वास्तुकार को, अच्छे सलाहकार को अपने घर में दिखाएंगे तो हमें बताएंगे कि जो हमारे बच्चे हैं उनको कौन सा मतलब जो है स्थान बेडरूम सोने के लिए होना चाहिए, कौन सा नहीं होना चाहिए। क्योंकि नॉर्थ ईस्ट के बेडरूम के अंदर संतान होने में भी समस्या होती है। अगर संतान होती है तो उनको भी समस्याएं होती हैं। सिर से और पेट से संबंधित समस्याएं जो वहाँ पर वर और वधु सोते हैं उनको होनी शुरू हो जाती है और उनके रिलेशन, उनके आपसी संबंध बिगड़ने शुरू हो जाते हैं। यहाँ तक नौबत आ जाती है कि तलाक तक के नौबत आ जाती है, उनका घर गृहस्थी सब कुछ बिगड़ जाता है। इसलिए मैं आप सबसे आग्रह करूँगा कि एक बहुत अच्छे वास्तु सलाहकार से आप बुलाकर अपने घर को दिखाएं, उसके अंदर जो भी आपकी कमियां हैं उनको दूर करें। क्योंकि वास्तु के अंदर कोई ऐसा नहीं है कि कमी दूर नहीं होती, हम कमी दूर कर सकते हैं, हर प्रकार से करते हैं। लोगों ने, बहुत से लोगों को भ्रम है कि वास्तु वाले घर में आ जाते हैं तो बेफालतू में तोड़फोड़ करवाएंगे, ये करवाएंगे, वो करवाएंगे और हमारा घर डिस्टर्ब होगा। दोस्तों ऐसा नहीं है। आज हमारे इस युग के अंदर हर प्रकार से उसके इलाज भी होते हैं, उसको हम कहीं ना कहीं सेट कर सकते हैं कि मतलब जो है उनको नॉर्थ ईस्ट का, क्योंकि ये तो है ही नहीं कि ज़रूरी कि हमारे पास एक ही रूम है, हमारे पास कोई दूसरा रूम भी हो सकता है, हम उनको वो रूम दे सकते हैं ताकि उनका जीवन भी सफल हो और हमारा जीवन भी सफल हो। क्योंकि हम जो जिस पराई लड़की को लाते हैं उसको अपनी बेटी समझ के लाते हैं और उसको अपने घर के अंदर उसी ढंग से एडजस्ट करना चाहते हैं। तो हम अगर वास्तु का पालन करेंगे, उसके अनुसार चलेंगे तो हमारा जीवन सुखी हो जाएगा। दोस्तों अगली बार मैं बताऊंगा आपको कि नए वर वधू का बेडरूम कहाँ होना चाहिए, कैसा होना चाहिए, उसके बारे में हम आपको बताएंगे। समस्या आपकी, समाधान हमारे में। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।